इस वीडियो में हम Delete Faces के बारे में सीखेंगे। Delete Faces कमांड कैसे यूज़ होती है और उसको हम कैसे करेंगे, तो इसको हम इस वीडियो में सीखेंगे। मैंने ये कोई न्यू फाइल ओपन कर रखी है, मैं इसमें डिलीट फेस कमांड को करूँगा। तो उसके लिए मैं कोई ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट बनाया, बॉक्स, मैंने कोई ऑब्जेक्ट बना लिया, ये एक बॉक्स बना लिया मैंने इसमें। Delete Faces कमांड जो है वो ऐसे ही यूज़ नहीं होगी जैसे आपने कोई, जैसे मैंने बॉक्स बनाया, इसमें जो फेस है, अगर आप चाहते हैं किसी फेस को डिलीट करना तो इसमें से आप डिलीट नहीं कर सकते, ये कमांड इस तरह से यूज़ नहीं होगी। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे Delete Faces और इस पे किसी फेस पर लाकर क्लिक करके और उसको एंटर करते हैं तो ये फेस डिलीट नहीं होगा। डिलीट फेस कमांड कब चलेगी? जब आप इसमें कोई एडिटिंग कर देते हैं, उसके बाद इसमें डिलीट फेस कमांड चलेगी। जैसे मैंने इसके जो कॉर्नर हैं, जो एजेस हैं, मैंने इनको फिलिट करा दिया। मैंने यहाँ पर क्लिक किया मॉडिफाई पैनल में, ये टू डी वाली कमांड ही है, मूव रोटेट, ये जो यहाँ पर इतनी कमांड नज़र आ रही हैं, इरेज से लेके ये इतनी इधर, ये टू डी वाली कमांड ही है। तो मैंने इसको फिलिट करा दिया, फिलिट की रेडियस दे दी मैंने कुछ भी, मान लो मैंने 15 दे दी, एंटर, और मैंने इस एज पर क्लिक किया, एंटर एंटर, तो ये फिलिट हो गया। फिर से कमांड दी फिलिट, यहाँ पर सेलेक्ट किया इस एज को, एंटर एंटर, तो ये फिलिट हो गया। कितनी भी एज को आप इसमें फिलिट करा सकते हैं, हम इस वाली एज को भी करा सकते हैं इस तरीके से। तो अब हम किसी फेस को डिलीट कराना चाहते हैं तो हम किन फेस को डिलीट करा सकते हैं जो हमने ये बनाए हैं, ना कि इन फेस को। इन फेस को डिलीट नहीं करेगा, इन फेस को डिलीट करेगा जो हमने इसमें चेंजेस किया है। अब हम यहाँ पर कमांड देंगे, अगर हम इसको कॉपी करा के इधर रख लें जिससे हमें दिख जाए। मैंने इसको सिलेक्ट किया और मैंने क्लिक किया यहाँ पर कॉपी, एस्केप बटन प्रेस करेंगे। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, एडिट Solid Editing पैनल में यहाँ पर क्लिक किया मैंने Delete Faces. उसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इस वाले फेस पर, अंडू करा लेंगे यहाँ पर क्लिक करके। मुझे ये वाला फेस सिलेक्ट करना है, ये ज़्यादा हो रहा है, अंडू करा लेंगे। हमें उसी फेस को सिलेक्ट करना है जो हम डिलीट करना चाहते हैं। जैसे ये मैंने सेलेक्ट करा लिया, सिलेक्ट कराने के बाद हम एंटर करेंगे तो ये फेस यहाँ पर डिलीट हो जाएगा जो हमने बनाया था। इसका ये फ़ायदा है, अगर हमने जो फिलिट किया है ये कॉर्नर, हम इसको वापस नहीं ला सकते। इसको वापस लाने का यही एक तरीका है, अगर हम इसको डिलीट करा दें इस फेस को। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर फेस को डिलीट करना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे Delete Faces और उस फेस को सिलेक्ट करेंगे जिसको डिलीट कराना है, उस पर क्लिक करेंगे ऐसे, उसके बाद एंटर।
तो वो फेस पूरी तरह से डिलीट हो जाएगा। वो जो पहली वाली कंडीशन थी हमारी, जो पहली वाली शेप थी, वो वाली वापस आ जाएगी। तो ये तरीका होता है और ये फ़ायदा होता है Delete Faces का। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें वीडियो को, और साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गंदगी ना फैलाएं और गरीबों की मदद करें। Thank you.